Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for COMPETITIVE EXAMINATIONS and I am Piyush. जैसा कि आप देख रहे हो हमारा कोर्स चल रहा है 1300 प्लस कॉमन एरर्स का, जिनको हम सारी की सारी एक्सप्लेनेशन के साथ देख रहे होते हैं और जिसे हम समझने की कोशिश करेंगे पार्सिंग के थ्रू, ठीक है ना। पार्सिंग का मतलब होता है कि हम सारे के सारे उसमें जितने भी आपका सेंटेंस हुआ है ना उसका हम ब्रेकअप कर देंगे पार्ट ऑफ स्पीच के हिसाब से, ठीक है ना। अपना कौन सा पार्ट ऑफ स्पीच बन रहा है, क्या क्या उसकी अंडरस्टैंडिंग बन सकती है, और उसी के साथ अगर आपका कोई रूल यूज़ होता है ना तो हम उसके पीछे की सारी की सारी लॉजिकल एक्सप्लेनेशन को देख रहे होंगे, ठीक है ना। किसको देख रहे होंगे भाई, उसके पीछे क्या लॉजिकल एक्सप्लेनेशन हो सकती है। और बेसिकली इंग्लिश क्या है ना, आपकी एक लैंग्वेज है, ठीक है ना। मैं आपकी हर क्लास में बोलता हूँ इंग्लिश एक लैंग्वेज है, लैंग्वेज की तरह ही पढ़ो, इसमें कोई रॉकेट साइंस मत लगाया करो कि रूल्स हैं तो रूल्स के साथ में बिल्कुल रिजिड हो गया चल रहे हो, ठीक है ना। तो रूल्स हैं लेकिन लैंग्वेज है ना ये अपनी, बोलने में हम कुछ भी अपना यूज़ कर सकते हैं, टाइम टाइम पर उस चीज़ को अपना बदल भी सकते हैं, ठीक है ना। तो इस चक्कर में ना पड़ो कि आप इंग्लिश जो है वो मैं कुछ रूल्स का सेट है उस पर्टिकुलर सेट को मैं रट लूँगा तो मेरी इंग्लिश ग्रामर क्या हो जाएगी, अच्छी हो जाएगी। लेट्स से आपने रूल्स को रटने के बाद में एग्जामिनेशन क्वालिफाई भी कर लिया, लेकिन उसके बाद क्या होगा, आपका जो बेसिकली इंग्लिश आपको सिखाने का मतलब क्या है कि आप एसएससी में या जो भी आप ऑफिसर बनने की कोशिश कर रहे हो, वो ऑफिसर बनने के बाद में आपके अंदर उस टाइप की पर्सनैलिटी का डेवलपमेंट हो पाए, ठीक है ना। बेसिकली आपका क्या हो पाए, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट हो पाए। और बेसिकली इंग्लिश का आपका एग्जाम लेने का मतलब बस यही है कि आप अगर बहुत सारे, क्या होता है ना, बाद में सीजीएल के आप ऑफिसर बन गए, इसके बाद हो सकता है कि आपको अगर एमईए मिल गया तो आपको फ़ॉरेन जाना पड़ेगा। अब फ़ॉरेन में जाके हमें क्या करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं आप सारे के सारे ऑफिसर जो बनोगे वो आप इंडिया को रिप्रेजेंट कर रहे होगे, ठीक है ना। इंडिया को आप रिप्रेजेंट करोगे तो उसका मतलब है कि आपको सारी की सारी चीज़ें आना चाहिए, हिंदी भी आनी चाहिए अच्छे से, इंग्लिश भी आनी चाहिए, और आपका जो पर्सनैलिटी है वो भी बहुत अच्छी होनी चाहिए, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं, इन सारी चीज़ों पर फोकस करो। बस रूल्स का इस मतलब जो मेरा कहने का है वो आप रूल्स को बस रट्टा मत मारते रहना, ठीक है ना। तो चलो भाई अब देखने की कोशिश करते हैं अपने आज के एरर का कौन सा है भाई। और ये जो सारे के सारे क्वेश्चन हैं आपके previous year questions हैं, जितने भी एसएससी ने आज तक पूछे हैं, टोटल आपके 1300 प्लस हम क्वेश्चंस को पूरा कवर कर लेंगे। अभी तक का डे 15 हो चुके हैं आपका, ये है अपना डे नंबर 16, ठीक है ना। तो अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे ना तो वो जाके ज़रूर देख लेना। बेसिकली ये जो मैं आपको करवा रहा हूँ ना, ये आपका धीरे धीरे जैसे एक लैडर होता है ना, लैडर में हम क्या करते हैं, एक स्टेप पहले चढ़ते हैं फिर दूसरा चढ़ते हैं, तो इसी तरीके से आपका ये कोर्स चल रहा है। मैंने सारी की सारी एरर्स इस तरीके से ली हुई हैं कि आपको मैं पहले जो चीज़ें एक्सप्लेन करता जा रहा हूँ वो चीज़ों का मैं यूज़ करके आगे उनसे रिलेट करता जा रहा हूँ, ठीक है ना। को रिलेट को रिलेशन चलता जा रहा है। तो आप जाके पहले के डेज़ को ज़रूर देख लेना, आपकी अंडरस्टैंडिंग धीरे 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 डेवलप होगी। और ये जो क्वेश्चंस कराने का मेन जो मोटो है वो है कि मैं आपको इसके थ्रू क्या करूँ, सारे के सारे एस्पेक्ट जो है वो दिखा दूँ आपकी grammar सेक्शन के, और पूरी हमारी जो grammar सेक्शन है ना वो रिवीजन हो जाए उसका हमारा इन 1300 प्लस कॉमन एरर से कम से कम 2-3 बार तो रिवीजन हो ही जाना चाहिए, ठीक है ना। तो ये अपना मेन मोटो है। और ये आपकी किसके लिए यूजफुल है, तो सीजीएल का प्री एंड मेंस हो गया, CHSL, CPO pre and mains, STENOGRAPHER, जितने भी एग्जामिनेशन हो गए, लेट्स से इसके अलावा आपका CDS का भी हो गया, स्टेट एग्जामिनेशन भी हो गया, जिनमें भी आपका एरर का सेक्शन आता है ना, और आपकी इंग्लिश ग्रामर का एरर का सेक्शन आता है, तो वहाँ पर आपके लिए ये क्लास देखना मस्ट है, ठीक है ना।
तो बस यही सारी बातें हैं। और आपका वोकैब के लिए वोकैब की स्पेशल क्लास चलती है हमारे चैनल पे, उस जाके आप देख सकते हो, जिसमें कि हम जो सबसे ज़्यादा रिपीटेड वोकैब होती हैं वो उसमें आपको कवर कराई जा रही है बहुत ही शानदार तरीके से, ठीक है ना। पूरा एक्सप्लेनेशन दिया जाता है हर वोकैब का, और टॉप 500, टॉप 600 इस तरीके से आपको सारी की सारी वोकैब कराई जा रही है। लेट्स अगर पहले वन वर्ड सब्सटीट्यूशन कराया जाएगा, फिर आपका सिनोनिम्स कराया जाएगा, फिर एंटोनिम्स कराया जाएगा, तो इस तरीके से आपको सारी चीज़ें करवाई जाएंगी, ठीक है ना। खैर अब आता हूँ अपनी क्लास में। अब देखो ये आपके कुछ कोर्सेज जो हमारे चैनल पर चल रहे हैं, आप जाके अगर प्लेलिस्ट में देख लोगे तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, आपको सारी चीज़ें दिख भी जाएंगी। खैर बता देता हूँ एक बार, सारे के सारे सीजीएल के सेट आपके सॉल्व हो चुके हैं, सेक्शन वाइज सारे के सारे 18 सेट कराए जा चुके हैं, बहुत पहले करा चु-, कराए जा चुके हैं ये, तो जाके देख लेना अगर आपने अभी तक नहीं देखा है, इसे ज़रूर देख लेना। और ये सारे के सारे सेट आप अपने आप से भी दो बार लगा लेना अगर आपको सीरियसली प्रिपेयर करना है एसएससी के लिए, ठीक है ना। इसके बाद में आपका STATIC GK का प्रीमियम कोर्स है, ये तो सारे के सारे लोग आप देखा ही करो, आपका कोई भी एग्जामिनेशन हो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स और बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम इसमें आपको कंटेंट मिल रहा होता है। इसके अलावा आपके एनटीपीसी के प्रीवियस ईयर पेपर्स हो गए, वो भी कराए जा चुके हैं, HOTS QUESTION SERIES हो गई सीजीएल टीयर 2 के लिए, वो जाके देख लेना, बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल आपके लिए प्रूव होगी। और आपका CHSL का जो एग्जाम आने वाला है उसका crash course चल रहा है, यानी कि उसमें जो मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस होते हैं ना, जो आपके पेपर में आने के 100% चांसेस हैं, वो क्वेश्चंस आपके करवाए जा रहे हैं, ठीक है ना। इसके अलावा आपका डाउट सेशन चलता है और ये सारी चीज़ें हैं, तो वो जाके आप देख लेना। आपको कोई भी डाउट होता है तो डाउट आप पूछने के लिए बिल्कुल शर्माना मत, कहीं भी आप जाके कमेंट में अपना डाउट पोस्ट कर देना, आपको डाउट का आंसर मिल जाएगा, ठीक है ना। चाहे आप यहाँ पे यूट्यूब पे कमेंट में कर दो, चाहे आप किसी वीडियो के नीचे कमेंट में डाल देना, चाहे आप टेलीग्राम पे पूछ लेना, कहीं भी आप मुझसे टेलीग्राम पे पर्सनली भी आप मुझसे, आ, मैसेज करके अपने प्रॉब्लम जो है पूछ सकते हो। लेकिन जेन्युइन प्रॉब्लम्स के लिए मैसेज किया करो, बहुत सारे बच्चों के मैसेज होते हैं, ठीक है ना। तो आप ये हेलो हाई के चक्कर में या फिर आप सर क्या करते हो, ये वा-, ये वो चीज़ें ना, ऐसे अगर आपको नहीं, आ, पर्सनल चीज़ें पूछनी है तो थोड़ा अवॉइड ही किया करो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जिनके मुझे रिप्लाई करने होते हैं, तो उनका अगर, आ, उनका लेट से कोई सीरियस डाउट होता है तो वो थोड़ा छूट जाता है उनके, या फिर उनको लेट मिलता है, ठीक है ना। तो सीरियस डाउट है, आप फटाफट से मुझे मैसेज कर दिया करो, आपको 24 आवर्स के अंदर आपका जो है सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो खैर अब आते हैं अपने क्वेश्चन पर। यह है अपना डे नंबर 16। फटाफट से देखो अपना क्वेश्चन नंबर 256 क्या है। इससे पहले 255 क्वेश्चन मैं आपको डिस्कस करा चुका हूँ, तो वो आप देख लेना। अब अपना आज का क्वेश्चन नंबर 1 जो है वो 256 के रूप में है, ठीक है ना। तो अब देखो पहला क्वेश्चन ये रहा। अब जरा आप इसमें खुद से सोच के बताओ क्या एरर हो सकती है, मैं आपको सिखा चुका हूँ ये चीज़, ठीक है ना। फटाफट से बता दो क्या एरर होगी। तो अपने पास में क्या है, he walks as if the earth belongs to him, यानी कि वो इस तरीके से घूमता है जैसे कि ये पूरी की पूरी अर्थ क्या है ना उसी की हो, ठीक है ना। तो हम कभी कभी बोल देते हैं ना कि वो तो ऐसे चलता है, ऐसे अपना सीना चौड़ा करके चलता है जैसे कि क्या है ये पूरी की पूरी जो दुनिया है ना, ये पूरी की पूरी जो धरती है वो उसी की है, ठीक है ना। तो बेसिकली यहाँ पर आपका क्या यूज़ हुआ है, यहाँ पर एज if का यूज़ हुआ है। और एज if का यूज़ कहाँ होता है मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, फिर से आप एक बार नोट कर लो अगर आपने अभी तक नहीं सब, अ, सही से नहीं सुना था, ठीक है ना, वैसे सुनना चाहिए।
ये आपका इंडिकेट करता है एक इमेजिनरी सिचुएशन को। किसको इंडिकेट करता है? ये आपका एज इफ एक इमेजिनरी सिचुएशन को जो है ये इंडिकेट कर रहा होता है आपकी, जिसमें क्या होता है ना कि आपका जो एक्शन है वो बेसिकली हुआ तो नहीं है अभी तक, लेकिन वो पास्ट में हो सकता था, ठीक है ना। यानी कि हम क्या बोलते हैं, वो एक्शन क्या है, हुआ तो नहीं है, यानी कि वो चलता तो है, अभी भी चल रहा है, वॉक तो अभी भी कर रहा है, लेकिन उसका जो हमारा सेंस आता है ना एज इफ के बाद में, इमेजिनेशन जो हमारी हो रही होती है वो हमारी पास्ट में हो रही होती है, ठीक है ना। इमेजिनेशन किस में होती है एज इफ के केस में? पास्ट में होती है, क्लियर है। तो अगर आपका एज इफ का यूज़ हुआ है तो इसके बाद में जो आपकी वर्ब आएगी, इस एज इफ के बाद में जो वर्ब आएगी किस में आएगी भाई बोलो, पास्ट में आएगी, क्लियर है। तो हमारी जो भी इमेजिनेशन होती है ना इस केस में, वो हमारी पास्ट की इमेजिनेशन होती है कि वो इस तरीके से चलता है जैसे कि ये धरती क्या है उसी की हो, ठीक है ना, उसको बिलोंग करती हो, क्लियर है। बात समझ में आ गई। तो हमारे यहाँ पर क्या होना चाहिए, अगर आपके एज इफ के बाद में पास्ट का मैं यूज़ करूँ तो ये बिलोंग्स नहीं होगा, बिलोंग्ड हो जाएगा, ठीक है ना। As if the earth belonged to him, क्या हो जाएगा, as if the earth belonged to him, ठीक है ना। इसको हम क्या कर देंगे, बिलोंग्ड कर देंगे, क्लियर है, समझ में आ गया भाई। अगले क्वेश्चन पर आ जाऊँ, ठीक है। अगर आपको कोई भी डाउट होता है ना तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लिया करो, ठीक है ना, ऐसे शर्माया मत करो, कमेंट सेक्शन में पूछ लेना। अगले सेक्शन, अगले क्वेश्चन पर आता हूँ। क्वेश्चन नंबर 257 क्या है, the clerk was not intimated, intimidated by his bosses bullying, ठीक है ना। बताओ फटाफट से क्या एरर समझ में आ रही है। अब देखो आपके दो वर्ड होते हैं, पहले मैं आपको यहाँ पर वर्ड के बारे में भी इंफॉर्मेशन दे देता हूँ। एक होता है आपका इंटीमेशन, इंटीमेडेशन, ठीक है ना, क्या है इंटीमिडेशन बोल दो, या फिर बेसिकली इसका मैं इंटीमिडेटेड का ही बता देता हूँ। ये आपका एज अ वर्ब यूज़ हुआ है, ठीक है ना। एज अ वर्ब यूज़ हुआ है तो इसका जो मतलब होता है ना वो होता है आपका टू फ्राइटन, टू फ्राइटन यानी कि क्या करना, डराना किसी भी बंदे को, या फिर ऐसे बोल दो फिल विद फियर, क्या बोल दो, फिल विद फियर बोल दो, क्लियर है ना। तो किसी को भी डराना या किसी के अंदर डर को भर देना उसे हम बोलते हैं इंटीमिडेशन, ठीक है ना, या फिर इंटीमिडेटेड, क्लियर है, बात समझ में आ गई। एज अ वर्ब यूज़ हुआ है तो ये हमारा इंटीमिडेटेड हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद में आपका एक वर्ड होता है बुलिंग। बुलिंग का मतलब क्या होता है, तो देखो भाई ये हो गया आपका बुलिंग। बुलिंग भी आपका किस तरीके से यूज़ हुआ है, एज अ वर्ब यूज़ हुआ है ये आपका, और इसका मतलब होता है to treat, to treat in an overbearing. Overbearing का मतलब क्या हो गया, जिस चीज़ को सहन नहीं किया जा सकता, मतलब सहन की क्षमता से भी ज़्यादा मैनर में आप किसी को ट्रीट करें, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, ओवर बियरिंग मैनर, क्लियर है। तो अब देखो, अब इस सेंटेंस का मतलब समझते हैं क्या हुआ। The clerk was not intimidated, यानी क्लर्क जो है वो डरा नहीं, नहीं हुआ, किस, किससे फ्राइटन नहीं हुआ, तो बाई हिज बॉसेस बुलिंग, यानी कि जो उसके बॉस की बुलिंग करने की आदत थी ना, उससे भी वो डरा नहीं, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पर बड़ी ही प्यारी चीज़ है, मुझे आप ये बताएँ बुलिंग क्या है यहाँ पर, ये जो आपका सेंटेंस है इसमें बुलिंग आपका किस तरीके से एक्ट हो रहा है, ये मुझे आप फटाफट से बता दो। ये एज अ वर्ब यूज़ हो रहा है क्या, बोलो, तो ये आपका यहाँ पर एज अ वर्ब यूज़ नहीं हो रहा है, ये आपका एज अ सब्जेक्ट यूज़ हो रहा है। पता है यहाँ पे आपका सब्जेक्ट क्या है? यहाँ पे आपका सब्जेक्ट बुलिंग ही है। अब बुलिंग कैसे सब्जेक्ट हो गया? क्योंकि ये जो बुलिंग है ना, इसका बेसिकली आपका बुली तो होता है वर्ब, बुली हो गया वर्ब प्लस में आपका आईएनजी जुड़ गया, यानी वी वन प्लस का आईएनजी हो गया, तो ये अपना क्या हो जाएगा, जीरंड हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से मैंने आपको अभी तक, अगर आप सारे बच्चे के सारे के सारे बच्चे जो स्टार्टिंग से लेक्चर्स को देख रहे हैं, I hope कि उनको तो ये चीज़ अब समझ में आ गई होगी कि कहाँ पर आपका जीरंड बन रहा होता है, कहाँ पर आपका पास्ट पार्टिसिपल बन रहा होता है और कहाँ पर आपका आ, ये प्लस का वी वन यानी कि इन्फिनेटिव बन रहा होता है, ठीक है ना। तो आपको ये चीज़ें क्लियर हुई कि नहीं हुई, फटाफट से हाँ बोल दो, ठीक है। तो अब देखो ये क्या हो गया आपका बुलिंग हो गया। बुलिंग यहाँ पर हमारा क्या हुआ, एज ए सब्जेक्ट यूज़ हुआ। तो ये बॉसेस क्या है भाई, बॉसेस क्या है ना, ये बॉस का पोजेशन बता रहा है। बुलिंग किसकी, तो बॉस की बुलिंग। तो ये जो है आपका ये as a possessive, possessive proper adjective use हुआ है, क्लियर है, पॉजेसिव प्रॉपर एडजेक्टिव यूज़ हुआ है। अब जो हिज है ये भी आपका अगेन किसका बॉस है, तो हिज बॉस है। ये आपका क्या कर रहा है, हिज बॉसेस बुलिंग, यानी ये बता रहा है कि उसके बॉस की बुलिंग है, तो ये भी आपका यहाँ पर एज एडजेक्टिव यूज़ हो रहा है। क्लियर है, बात समझ में आ गई। और ये जो बाई है ना, ये बाई है आपका प्रपोजिशन। तो इस प्रपोजिशन की वजह से अब क्या चाहिए, इसको अपना एक ऑब्जेक्ट चाहिए कि नहीं चाहिए? हमेशा एक प्रपोजिशन को अपना ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। तो ये जो बुलिंग मेरा एज अ नाउन यूज़ हो रहा था ना, यानी कि एज अ जिरंड यूज़ हो रहा था। जिरंड क्या होता है आपका, जिरंड एज अ नाउन भी यूज़ हो जाता है, क्योंकि जिरंड का काम होता है सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनना, और ये नाउन का भी काम होता है सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनना। तो हम ऐसा बोल सकते हैं आपका जिरंड जो है वो नाउन की तरह काम कर रहा होता है। क्लियर है। तो अब ये जो बुलिंग हो जाएगा ये अपना इस बाई प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा कि नहीं बन जाएगा, बोलो हाँ। तो क्या हो गया, ये आपका पीओ बन गया, यानी कि प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट बन गया। अब ये जो, अब देखो आप यहाँ से क्या बात हो रही है, द क्लर्क. द क्लर्क क्या हो जाएगा अपना यहाँ पर, ये जो बेसिकली है तो ऑब्जेक्ट, लेकिन यहाँ पर ये अपना क्या हुआ, एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में है ये आपका। एक्टिव वॉइस से हमने इसकी क्या बना रखी है, पैसिव वॉइस बना रखी है। कैसे पता चला, तो ये जो बाई है ना, इस बाई से हमें पता चल गया ये जो है अपना पैसिव वॉइस में बना हुआ है। क्लियर है। अब ये क्लर्क क्या हो जाएगा, वैसे था तो इस पूरे सेंटेंस का ऑब्जेक्ट, लेकिन यहाँ पर ये आपका बन गया पैसिव की वजह से सब्जेक्ट। क्लियर है, क्योंकि आपका इसके ऊपर काम किया जा रहा है ना कि ये डूअर नहीं है, ठीक है ना, डूअर तो अपना बॉस की बुलिंग है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है ना। तो अब देखो अगले को, अगला जो है अपने पास नॉट है। नॉट का मतलब क्या हो गया, मैंने आपको सिखाया हुआ था, नॉट क्या होता है आपका एडवर्ब ऑफ नेगेशन होता है। क्या होता है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन होता है। फिर आपका इंटिमिडेटेड है, ये भी आपका करेक्ट है, वी थ्री का यूज़ किया है, वॉज प्लस का वी थ्री, ये आपका पैसिव की फॉर्म होती है, करेक्ट ही है यहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं आ रही है यहाँ पर। मतलब हमारा जो भी सेंटेंस लिखा हुआ है पूरा का पूरा हमने तोड़ के देख लिया, पूरा करेक्ट निकल के आ गया, कहीं कोई इश्यू नहीं है। तो हमारा ये सेंटेंस क्या हो जाएगा, नो एरर निकल के आ जाएगा। बात समझ में आ गई क्या, क्लियर हुआ? तो ये अपने सेंटेंस क्या हो जाएगा, नो एरर। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 258 देखते हैं फटाफट से। अब देखो क्वेश्चन नंबर 258 में क्या दे रखा है, this misology, this misogynist hates. अच्छा, माइजोजाइनिस्ट क्या होता है, माइजोजाइनिस्ट होता है the one who hates women, ठीक है ना, यानी जो फीमेल्स को या फिर वुमेन को हेट करता है उसको हम बोल देते हैं माइजोजाइनिस्ट। क्लियर है, तो ये हो जाता है आपका माइजोजाइनिस्ट। अब देखो यहाँ पर माइजो का मतलब बेसिकली क्या होता है ना, माइजो का मतलब होता है आपका रिपल्शन करना या फिर अपोजिट करना या फिर हेट करना, ठीक है ना।
ये होता है आपका माइजो का मतलब। जाइनिस्ट का मतलब होता है रिलेटेड टू वुमन। तो इस तरीके से आप बता, इस तरीके से भी आप इसको क्या कर सकते हो, तोड़ सकते हो, ठीक है ना। रूट वर्ड्स के फॉर्म में आपको अगर आपको कहीं भी माइजो दिख जाए ना, माइजो का मतलब ही होता है हेटिंग, ठीक है ना। अगर मैं ऐसे बोल दूँ माइजो, माइजोफोबिक, माइजोफोबिक यानी कि वो क्या होगा, फोबिया से ही डरने वाला होगा, यानी वो फोबियाज को ही हेट करता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम किसी वर्ड को फॉर्म कर सकते हैं। जाइनिस्ट क्या हो जाएगा, रिलेटेड टू वुमेन हो जाएगा, ठीक है। ऐसा आप नोट कर लेना, वुमेन या फिर आपका फीमेल, ठीक है। तो ये बात आपको पता होगी ना, बहुत सारे बच्चों को तो पता ही होगा ऑलरेडी, ये मुझे पता है, ठीक है। अब देखो, this misogynist hates all mothers, mother in laws, lady doctors and housemaids. अब देखो यहाँ पर आपने देखा, आप ये जो फ्लो में पढ़ते चले जा रहे हो ना, यहीं पे आपकी एरर है। देखो बहुत ही छोटी सी चीज़ है, लेकिन आपका जब सेंटेंस आपका इस तरीके से सामने आ जाता है तो कई बार हमें समझ में नहीं आता है कि एरर है कहाँ पे। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये तो हो गया द माइजोजाइनिस्ट, ये आपका हो गया सब्जेक्ट, क्लियर है। हेट्स क्या हो जाएगा, हेट्स यहाँ पर आपकी वर्ब बन जाएगी, ठीक है, वी वन हो गई, वर्ब हो गई। इसके बाद में क्या हो जाएगा, ये आपका ऑल, इसके बाद में ऑल के साथ में अपना क्या क्या आ रहा है, तो मदर इन लॉज। तो कभी भी आप याद रखो, जब भी आपका हम किसी भी सेंटेंस का क्या बनाते हैं, कंपाउंड नाउन बना रहे होते हैं, क्या बनाते हैं, कंपाउंड नाउन। तो अगर हमें इस कंपाउंड नाउन का प्लूरल बनाना होता है ना, तो जो आपका मेन पार्ट होता है इस नाउन का, क्या होता है, जो आपका मेन पार्ट होता है हम उसके साथ में प्लूरल बनाते हैं। अब आप ये बताओ, मदर इन लॉज में आपका कौन सा मेन पार्ट है, इसमें आपका मदर ही तो मेन पार्ट है ना कि लॉज लॉ हमारा मेन पार्ट है। तो प्लूरल किसका बनेगा, मदर इन लॉज में मदर्स का बनेगा। क्या बनेगा, मदर्स इन लॉ, ठीक है ना, बात समझ आ रही है। यानी कि जो उसकी कौन थी, सासू माँ थी, ठीक है, क्लियर है। तो माइजोजाइनिस्ट क्या करता है, हेट करता है अपनी सासू माँ से, लेडी डॉक्टर से, और जो हाउसमेट्स होती हैं उनसे भी, क्लियर है। तो यहाँ पर हमारा जो एरर होगी किसमें आ जाएगी, एरर आपकी ऑप्शन नंबर टू में आएगी। और बहुत ही ईजी सा था, क्या आना चाहिए था आपका यहाँ पे, मदर्स इन लॉ आना चाहिए था, क्लियर है, बात समझ में आ गई। अगले सेक्शन पर आते हैं, अगला क्वेश्चन है जो बेसिकली हमारा क्वेश्चन नंबर टू फिफ्टी नाइन देखो, how to solve the problems is the main concern of the organisers at the moment, ठीक है ना। जो आज के अभी जो अपना प्रेजेंट टाइम है उस पर जो सॉल्व प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है, ये अपना ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजर जो हैं उनका मेन कंसर्न बना हुआ है, ठीक है। तो अब एक बात को समझना, अपना यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, how to solve the problems. अब आपने क्या बोला, यहाँ पर बहुत सारी प्रॉब्लम है, तो आप उसके साथ में डेफिनेट आर्टिकल लगाओगे क्या। अब मैंने बोला बहुत सारी प्रॉब्लम्स है मेरे पास में, तो मैंने इन प्रॉब्लम्स को क्या किया, क्या मैंने स्पेसिफाई किया इन सारी की सारी प्रॉब्लम्स को? अगर मैंने स्पेसिफाई किया होता, अगर मैं ऐसे बोलता how to solve the problem, तो मुझे समझ में आता कोई एक प्रॉब्लम है जो कि आपकी पर्टिकुलर है, जिसके बारे में आप क्या हो, बहुत ज़्यादा कंसर्न हो। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम्स आ गया है तो मैंने किसी एक के बारे में बात ही नहीं कर पा रहा हूँ। यहाँ पर ये आपका एक जो है ये पूरा का पूरा आपका स्पेसिफिक नहीं बन पा रहा है। अगर आप सेंटेंस में भी देखोगे तो इसमें पूरा का पूरा जो आपकी प्रॉब्लम्स के बारे में बात हो रही है वो कहीं भी स्पेसिफाई होकर नहीं आ रही है। मैं आपको यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल देना चाहूँगा। लेट्स से कभी भी अब ये बात आप यहाँ पर ये ना समझ लेना इसका उल्टा मतलब कि कभी भी आपका अगर प्लूरल नाउन दिख जाए तो आप उसमें क्या बोल दो, उसके साथ में द आर्टिकल का यूज़ नहीं होगा। तो द आर्टिकल का यूज़ होता है, प्लूरल के लिए भी होता है। कई बार कई सारे आपको एजुकेटर से बता देते हैं, ये थोड़ा मिस्टेक हो जाती है उनसे बताने में, या फिर बच्चे ऐसा समझ लेते हैं कि आपका कभी भी प्लूरल अगर नाउन आ गया तो उसके साथ में हम दी का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है ना। तो देखो किस केस में आपका दा का यूज़ हो सकता है। जैसे मैं अगर आपसे बोलूँ the cats, the cats next door, next door are beautiful, तो इसमें बताओ एरर होगी क्या, होगी कि नहीं होगी। मैंने यहाँ पर कैट्स लिखा हुआ है और इस कैट्स के साथ में दा लगा रखा है, यानी कि, कि मैं क्या बात करना चाह रहा हूँ, जो कैट्स है ना, लेकिन कौन सी, नेक्स्ट डोर वाली, यानी कि जो मेरे सामने वाले मेरे पड़ोसी की जो कैट्स हैं वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। यानी कि यहाँ पर मैंने इन सारी की सारी कैट्स को क्या कर दिया, स्पेसिफाई कर दिया, इसलिए मैंने इन सारी कैट्स के साथ में द आर्टिकल का यूज़ कर लिया है, ठीक है ना। तो द आर्टिकल्स का आप यूज़ कर सकते हो, लेकिन हमने जब सारी की सारी चीज़ों को एक साथ स्पेसिफाई कर दिया हो, लेकिन हमने यहाँ पर जो आपकी प्रॉब्लम्स है ना ऑर्गेनाइजर्स की, उनकी हमने पर्टिकुलर प्रॉब्लम्स को यहाँ पर आपका स्पेसिफाई नहीं किया है, तो यहाँ पर आपका दा का यूज़ नहीं होगा, ठीक है ना। क्लियर है बात को, आप समझ पा रहे हैं क्या? जैसे अगर मैं आपसे बोलूँ, देखो अब मैं आपको एक एग्जांपल और देता हूँ, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। जैसे अगर मैं आपसे बोल दूँ the tea, the tea is good for you, यानी तुम्हारे लिए क्या है, चाय बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो यहाँ पर मैंने क्या बताया, टी के बारे में बताया, मैंने कोई टी स्पेसिफाई तो यहाँ पर की नहीं, तो यहाँ पर आपका दा का यूज़ नहीं होगा, जबकि ये आपका क्या है, एक अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है ना, अनकाउंटेबल नाउन है ना। तो अब देखो इस अनकाउंटेबल नाउन के साथ मैं दा का यूज़ कैसे कर लूँगा, बड़े ही ध्यान से देखना। यहाँ पर मैं थोड़ा सा रेड पेन ले लेता हूँ। देखें क्या है अपने पास में, अगर मैं आपसे बोलना चाहूँ the tea, the tea I drink, I drink is of high quality, यानी कि जो चाय मैं पीता हूँ, यानी कि जो चाय मैं पीता हूँ। अब मैंने क्या कर दिया, वो जो टी है ना उसको मैंने स्पेसिफाई कर दिया, वो वाली चाय जो मैं पीता हूँ वो क्या है, बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी की चाय है, यानी बहुत हाई क्वालिटी की टी है। तो यहाँ पर मैंने इस पूरी की पूरी जो टी है, ये जो आपका अनकाउंटेबल नाउन था, इसे मैंने पूरा स्पेसिफाई कर दिया, तो इसके साथ में हमने द आर्टिकल का यूज़ कर लिया है, ठीक है ना। बात को समझ गए क्या सारे लोग, क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन पर आ जाऊँ क्या, यहाँ पर हमारा आपको समझ में आ गया इस तरीके से हमको दा का यूज़ नहीं करना है, और कहाँ आपका दा का यूज़ होता है कहाँ नहीं होता है ये मैंने आपको बता दिया, क्योंकि जो हमारा मेन यूज़, जो ये सीरीज़ को करने का जो मेन टारगेट है वो यही है कि मैं आपको सारी की सारी चीज़ें सिखा पाऊँ और आप इन सारी चीज़ों को ग्रेस्प कर पाओ, कहाँ पे हम इन चीज़ों का यूज़ करेंगे कहाँ पर नहीं करेंगे। तो इसलिए मैंने जो भी आपका बेस बिल्ड किया है वो इसी तरीके से बिल्ड किया हुआ है सारे लेक्चर्स में कि आप कहीं ना कहीं जाके आपको फिर से वो चीज़ें रिपीट होंगी ना तो आपको करने में बड़ा ही मज़ा आएगा, ठीक है ना। चलो खैर अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू सिक्सटी को देखते हैं भाई आराम से। क्या है अपने पास question number two sixty. We requested the watchman to clean up the basement so that the children might have enough space to play. हमने वॉचमैन से क्या किया, रिक्वेस्ट की। अब देखो ये आपका क्या है, एक इंपेरेटिव सेंटेंस। सबसे पहली बात ये क्या हो गया, अपना इंपेरेटिव सेंटेंस हो गया। हम कभी भी रिक्वेस्ट करते हैं, ऑर्डर देते हैं या फिर कुछ भी करते हैं तो हम उसमें इंपेरेटिव सेंटेंसेस का यूज़ कर रहे होते हैं। क्लियर है? अब यहाँ पर क्या है, मैंने वॉचमैन से रिक्वेस्ट की, तो वॉचमैन है तो आप यहाँ पर आपकी जाहिर सी बात है कि उससे रिक्वेस्ट तो नहीं करोगे। अगर आप वॉचमैन को किसी को सैलरी देते हो कुछ काम करने के लिए तो आप उससे जाके यार रिक्वेस्ट करोगे कि अरे भाई काम कर दो। लेट से आपकी जॉब लग जाती है कहीं किसी प्राइवेट कंपनी में, आपका बॉस आके आपसे ऐसे बोलेगा क्या, अरे भाई क्यों बैठे हुए हो, अगर आपका चाय नाश्ता हो गया तो प्लीज़ हमारा ये काम कर दो, ऐसे तो बोलेगा नहीं, ठीक है ना। तो क्या बोलेगा वो, आपसे रिक्वेस्ट नहीं करेगा, वो या तो आपको ऑर्डर दे देगा, क्या बोल देगा वो, आपको ऑर्डर दे देगा, यानी हम क्या यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, वी ऑर्डर्ड द वॉचमैन, ठीक है ना। अगर आपको ऑर्डर सुनने में थोड़ा सा अजीब लग रहा हो, ये लग रहा हो कि बहुत ज़्यादा मैंने रूडली बोल दिया है ऑर्डर, तो वहाँ पर आप ये भी बोल सकते हो आस्क्ड, यानी हमने क्या कहा, वॉचमैन से हमने बोला, यानी आस्क का मतलब हो जाता है आपका, वॉचमैन से मैंने बोल दिया कि जाके तुम क्या करना, बेसमेंट को साफ़ कर देना, सो that जो बच्चे हैं ना उनको थोड़ा स्पेस मिल जाए खेलने के लिए, ठीक है ना। जो बाकी का आपका कचरा पड़ा हुआ है उसको हटा देना, ठीक है। तो ये आपकी बात हो गई। इस तरीके से आप क्या बोल सकते हो, यहाँ पर हमारा या तो ऑर्डर आना चाहिए था या फिर आस्क्ड आना चाहिए था, जो ऑप्शन वन है उसमें हमारी एरर निकल के आ गई है, ठीक है ना। तो बहुत ही छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इंपेरेटिव सेंटेंस सबको पता है, आपको पता है कहाँ पर ऑर्डर देना होता है, कहाँ पर क्या देना होता है, लेकिन कभी कभी एग्जाम में ये चीज़ें क्लिक नहीं होती हैं, तो जब आप जब तक आप दो तीन बार प्रैक्टिस नहीं करोगे तो ऐसी चीज़ें दिमाग से स्किप होती जाएंगी, ठीक है ना। तो कोई दिक्कत नहीं है। अब देखो अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू सिक्स वन हमसे क्या बातें करना चाहता है। देखो भाई, तो अपने पास यहाँ पे क्या बोला गया है, the last night I dream I was a sheikh on the one sixty ninth floor of Burj Khalifa. यानी कि लास्ट नाइट मैंने ड्रीम क्या देखा कि मैं जो मैं क्या हूँ, एक शेख हूँ on the one sixty ninth floor of the Burj Khalifa. यानी कि मैंने क्या किया, लास्ट नाइट को देखा है ड्रीम, यानी कि यहाँ पर आपको लास्ट नाइट देखते ही क्या हुआ, दिमाग में क्लिक हो गया, ये आपकी बात किस में हो रही है, पास्ट में हो रही है, ठीक है ना। तो अगर आपने पास्ट में कोई ड्रीम देखा हुआ तो वहाँ पर आपका किसका यूज़ होगा, यहाँ पर आपका वी वन का यूज़ नहीं होगा, आपका सिंपल पास्ट का यूज़ होगा। तो ये क्या हो जाएगा, अपना ड्रीम्ड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ड्रीम्ड हो जाएगा। क्लियर है, क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम वी टू का यूज़ कर लेंगे। इसके आगे देख लो, आई वॉज अ शेख, यानी कि यहाँ पर आपका अगेन पास्ट टेंस का यूज़ हुआ, ये तो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है ना। आगे चीज़ सही सारी सही है, आपका ऑप्शन नंबर वन में एरर है, जहाँ पर आप क्या कर दोगे, ड्रीम की प्लेस पर ड्रीम्ड लगा दोगे। क्लियर है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर टू सिक्सटी टू देखते हैं भाई। As soon as the lion saw the deer he began to run after it. यानी कि जैसे ही शेर ने क्या किया है, आपके लाइन को देखा, उसने भागना शुरू कर दिया इसके पीछे। यानी कि एज सून एज का हमने यूज़ कर लिया, ठीक है, मतलब जैसे ही कभी भी आपका एज सून एज का मतलब होता है ना, तो आपके जो भी दो सेंटेंसेस हैं इन दोनों के बीच में जो आपका टाइम इंटरवल होगा वो आपका मोमेंट्री होगा। मोमेंट्री यानी कि जैसे ही आपकी पहली वाली पहले वाला आपका अगले सेकंड आपका क्या होगा, वाला एक्शन जो है परफॉर्म हो रहा होगा। क्लियर है? तो आपका क्या होगा, जैसे ही पहला एक्शन हुआ उसके जस्ट बाद, उसके कुछ ही सेकंड के बाद, एक से लेके दो सेकंड का टाइम लगेगा, आपका दूसरा वाला एक्शन परफॉर्म हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पर आपकी एक टाइमलाइन देखना चाहूँ, ये आपका लेट से मैं बोलूँ ये आपका प्रेजेंट टाइम चल रहा है, तो इससे पहले क्या होगा, आपका सिंपल पास्ट टेंस चल रहा होगा, ठीक है ना। तो पास्ट टेंस के जस्ट एक दो मोमेंट पहले भी आपका सिंपल पास्ट ही तो रहेगा। क्लियर है?
तो यानी मैंने यहाँ पर क्या बोला, एज सून एज बोला, और अपना जो पहला सेंटेंस है the lion saw the deer, यानी कि यहाँ पर वी टू का यूज़ हुआ है, यहाँ पर आपका सिंपल पास्ट में है, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो अपना अगला सेंटेंस होगा ना वो भी सिंपल पास्ट में ही बनेगा, यानी कि अब क्या हो गया, he began to run after, यानी कि जैसे ही उसने अपने डियर को देखा उसने तुरंत से उसके पीछे भागना शुरू कर दिया। यहाँ पर भी हमने क्या किया, वी टू का यूज़ किया है, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ये भी आपका सिंपल पास्ट में है, तो कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अपना यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर जो नो एरर वाला सेक्शन है वो बिल्कुल अपना सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई। अगले क्वेश्चन पर आ जाऊँ तब देखो क्वेश्चन नंबर 263 क्या है अपने पास में, the police asked us about our movements on a night of the crime, ठीक है ना। यानी कि पुलिस ने क्या किया, हमसे पूछा कि हमारे क्या मूवमेंट्स थे, यानी कि जो आपकी क्राइम की रात थी उस दिन आप कहाँ पर थे, आपसे पूछा जा रहा है, इंटरोगेशन की जा रही है बेसिकली पुलिस के द्वारा, ठीक है ना। तो पुलिस ने हमसे पूछा, ये बात हो गई अबाउट our movements, ठीक है ना। तो यहाँ पर सबसे पहली बात आपका पुलिस क्या हो जाएगा, पुलिस हो जाएगा यहाँ पर आपका सब्जेक्ट, ठीक है ना। आस्क्ड क्या हो जाएगा, आस्क्ड आपका हो जाएगा यहाँ पर वर्ब, कौन सी मेन वर्ब, क्लियर है। अस क्या हो जाएगा, अस हो जाएगा आपका यहाँ पर ऑब्जेक्ट, ठीक है। सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट हो गया। अब आपका ये जो अबाउट है ना, अबाउट क्या हो जाएगा, अबाउट हो जाएगा अपना प्रपोजिशन। अब ये प्रपोजिशन को क्या चाहिए, अपना एक ऑब्जेक्ट चाहिए, तो ये जो मोमेंट्स है ना, मोमेंट्स, ये जो आपका मोमेंट्स है ये हो जाएगा इस प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट। कौन से वाले का, अबाउट प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बन जाएगा, यानी ये क्या हो जाएगा इसका पॉजेसिव ऑब्जेक्ट हो जाएगा। सॉरी आपका कौन सा ऑब्जेक्ट हो जाएगा, प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा, प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट। और यहाँ पर ये जो अवर है, अवर क्या कर रहा है, मोमेंट्स के बारे में बता रहा है, किसके मोमेंट, तो अवर मोमेंट, यानी कि मोमेंट को क्या कर रहा है, ये पॉजेसिव बता रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका पॉजेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है ना। पॉजेसिव एडजेक्टिव हो जाएगा किसका, तो मोमेंट्स वाले नाउन का। क्लियर है। अब इसके आगे देखो, अब ये सारी चीज़ें आप नोट कर लेना, थोड़ा सा मैं इसको हटाता हूँ, नहीं तो हौच पौच हो जाएगा। देखो अब ये क्या अपने पास में ऑन है, ऑन ही हो जाएगी अपनी प्रपोजिशन, ठीक है। ये प्रपोजिशन हो गई, इस प्रपोजिशन को क्या चाहिए, अपना ऑब्जेक्ट चाहिए, यानी कि ये जो नाइट है ना, ये नाइट क्या हो जाएगा, अपना एक ऑब्जेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। इसके बाद में ये ऑफ क्या हो जाएगा, ऑफ अगेन अपनी प्रपोजिशन आ जाएगी, इस प्रपोजिशन को क्या चाहिए, अपना ऑब्जेक्ट चाहिए कि नहीं चाहिए, तो ये जो क्राइम वाला नाउन है ना, ये क्राइम अपना ऑब्जेक्ट बन जाएगा इस वाले प्रपोजिशन का, तो इस प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट बनिए, यानी कि ये क्या हो जाएगा, अपना प्रपोजिशनल ऑब्जेक्ट बन जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई, बोलो हाँ, ठीक है। तो अपना जो यहाँ पर क्वेश्चन में कहाँ पर हो गया, फटाफट से बताओ, समझ में आ रहा है क्या। तो इतनी सारी चीज़ें तो अपनी क्लियर हो गई, लेकिन मुझे पता है कि ये जो क्राइम की नाइट है ना, ये अपनी एक डेफिनेट नाउन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये अपना डेफिनेट हो गया, ठीक है ना, यानी ये तो स्पेसिफिक टाइम हो गया कि नहीं हो गया, क्राइम होने का स्पेसिफिक हो गया कि जो क्राइम होने की रात है वो आपकी स्पेसिफिक रहेगी, यानी कि वहाँ पर हम जो आर्टिकल का यूज़ करेंगे ना, ए आर्टिकल का यूज़ नहीं करेंगे, वहाँ पर हम द आर्टिकल का यूज़ करेंगे, ठीक है ना। क्यों, क्योंकि जो क्राइम आपका जिस रात को हुआ है वो रात आपकी स्पेसिफिक है कि नहीं है। क्लियर है ना, समझ में आया। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, क्वेश्चन नंबर 264 देखते हैं फटाफट से। तो देखो ही अगले क्वेश्चन में क्या है अपने पास, अब अपने पास में क्या गिवन है, did he tell you why he hasn't come yesterday, यानी कि क्या उसने तुम्हें बताया कि वो यस्टरडे आया हुआ था। बोलो क्या यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है, क्या एरर होनी चाहिए, फटाफट से बताओ मुझे। तो देखो यहाँ पर आपका ये क्या हो गया, एक इंटरोगेटिव सेंटेंस हो गया, ये तो मुझे पता चल गया क्योंकि यहाँ पे आपका क्वेश्चन मार्क भी है और यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है, वह हेल्पिंग वर्ब को हमने सबसे पहले यूज़ कर लिया है, ठीक है ना। तो इतना सा देख के अपने को ये बात तो समझ में आ गई है। अब देखो क्या है ये आपका डिड ही टेल यू, यानी कि डिड तो हो गया क्या, तो हेल्पिंग वर्ब, ठीक है ना। थोड़ा सा पेन में इश्यू आ गया, वेट अ सेकेंड, देखें अब तो हम कहाँ तक आ गए थे, did he tell you, did क्या हो गया अपना, यहाँ पर मैंने आपको बताया इंटरोगेटिव सेंटेंस ही अपना, डिड हमने क्या, डिड को, डिड ने हमें क्या बता दिया कि अपना क्या होगा, पास्ट टेंस में यूज़ होगा, ठीक है ना। क्या हो जाएगा ये अपना पास्ट टेंस हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखो इसके आग, इसके आगे अपने पास क्या है, did he tell you why he hasn't. अब ये जो ये वाला जो वाई है ना, ये वाई अपना एज आ कंजंक्शन यूज़ हुआ है। किस तरीके से यूज़ हुआ है, एज अ कंजंक्शन, इस बात को समझना। ये इस वाई को भी आप क्वेश्चन वर्ड ना समझ लेना, ये जो आपका वाई है ना, ये वाई आपका एज अ कंजंक्शन यूज़ हुआ है, इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना। कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं इस चीज़ में, ठीक है ना। तो वाई ही हैजंट, अब देखो ये अपना क्योंकि कंजंक्शन है तो हमारा यहाँ पर वर्ब हमें पहले लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये हमारा यहाँ पर ही हो जाएगा, यानी ये हमारा हो गया सब्जेक्ट, ठीक है ना। अगला सेंटेंस यहाँ से शुरू हो जाएगा। अब ये हो गया सब्जेक्ट। अब ये जो हैज़ है ना, अब देखो आप बात क्या हो रही है आपकी, पास्ट टेंस में बात हो रही है, तो ये जो आपका होना चाहिए ये भी पास्ट में होना चाहिए, तो ये क्या हो जाएगा आपका हैज़ नहीं होगा, ये हो जाएगा आपका हैड नॉट। क्लियर है, क्या हो जाएगा, हैड नॉट हो जाएगा। तो ये क्या बन जाएगा आपका, why he hadn't come yesterday, यानी कि वो उसने क्या तुम्हें बताया कि वो कल क्यों नहीं आया था। तो हमारा टेंस जो है यस्टरडे भी बता रहा है और ये अपना डिड भी बता रहा है चीख चीख के कि ये जो टेंस होगा अपना पास्ट में बनेगा, तो हम क्यों ना इसको हेड बना दें, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा आपका, ये हैड नॉट बन जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई। तो हमारी जो एरर होगी ऑप्शन नंबर टू में अपनी एरर निकल के आ जाएगी। क्लियर है, सारी बात समझ में आ गई। आज सेशन इतना ही रखते हैं एंड, uh, थोड़ी आज हम एरर कर पाई है, थोड़ा सा हमने बातें भी थोड़ी ज़्यादा कर ली, तो दैट्स ओके। अगले सेशन में हम कुछ अच्छे क्वेश्चंस को और डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो thank you so much, God bless you all, take care, bye bye. और अच्छे से पढ़ते रहें, कुछ समझते रहें, और अगर आपको कोई डाउट होता है तो कमेंट सेक्शन में पूछ जरूर लेना, ठीक है ना। चलो सेशन को यहीं पे एंड करता हूँ। Thank you so much.